8.1.5 मस्तिश्क और उसकी भूमिका Structure of Brain and its Function हमारे शरीर में होने वाली अधिकांश क्रियाओं में मस्तिश्क की प्रमुक भूमिका होती है मस्तिश्क के अलग-अलग भाग से अलग-अलग क्रियाओं का नियंतरन होता है मस्तिश्क का अधियन करने के लिए वैज्ञानिक आजकल उसके सुक्ष्म काट लेकर परिक्षन करते हैं अक्सर मस्तिश्क के तीन भाग अग्र-मध्य और पश्च के रूप में हम इसका अधियन करते हैं पर मद्य और पश्च तथा अग्र और मद्य भागों के कारियों में कई समानताएं हैं अतह मोटे तोर पर हम यह कह सकते हैं कि मस्तिश्क के निचले भाग से सांस लेने, निगलने, शरीर के तापमान का नियंत्रन जैसे कारिय होते हैं जबकि उपरी भाग से देखने, सुनने, सुंगने, तर्क करने, इस्मरन रखने आधी कारियों का नियंत्रन होता है यह भाग अन्य जीवों की तुलना में मनुश्यों में अधिक विक्सित है मस्तेश के मेरु रज्जु द्वारा संचालित अनच्छिक क्रियाओं पर भी नियंत्रन रखता है जैसे जब आप चलते हैं तो आपके हाथ आपके कदमों के साथ अनच्छिक रूप से एक विशेश तारतम्यता से चलते हैं आप जब मार्च पास्ट सीख कर कर रहे होते हैं तब आपके कदम और हाथ की स्थिति आपकी इच्छा के अनुसार होती है अर्थात यह एक अच्छिक क्रिया है ऐसे सभी अच्छिक क्रियाएं मस्तिश के द्वारा संचालित हैं अतर जब हम सतर्क होकर कोई कारे करते हैं तब कारे मस्तिश के नियंत्रण में होता है कुछ अनेच्छिक क्रियाएं भी मस्तिश के द्वारा संचालित होती हैं जैसे आँखों पर तेज रोशनी पढ़ने से पुतली का सिकुडना क्या आप जानते हैं हमारे हिर्दय में तंत्रिकाओं का एक ऐसा जाल है जिससे हिर्दय का धड़कना नियंत्रित रूप से चलता रहता है मस्तिश के सूचनाय मिलना बंध हो जाए तब भी यह कुछ समय तक हिर्दय के कारे को संचालित कर सकता है आप अपने दिन भर के कारियों में से एच्छे क्रियाओं की सूची बनाईए उन में से किसी एक क्रिया से सम्मंधित अंगों की भी सूची बनाईए जब मस्तिश्क का उपरी भाग ठीक से काम करता है तो वह निनलिकित तीन में से कोई एक भूमी का निभा सकता है पहला वह उन क्रियाओं को रोक सकता है जिनने नीचे वाला भाग तथा मेरु रज्जु करता है दूसरा वह उन्हें नियंत्रित धंक से चला सकता है तीसरा मेरु रज्जु के नियंत्रन के बिना ही सीधे मान स्पेशियों की क्रियाओं को संचालित कर सकता है आपको जानकर आशर होगा कि अक्सर मस्तिश्क के अधिकांश बाएं भाग से हमारे शरीर के दाएं भाग के अधिकांश कारियों का नियंतरन होता है ठीक इसी तरह मस्तिश्क के दाएं भाग से शरीर के बाएं भाग के कारियों का नियंतरन होता है हमारे शरीर के दोनों भागों से मस्तिश्क तक पहुँचने वाली सूचनाओं से सम्मंधित प्रतिक क्रियाएं मिले जुले रूप में व्यक्त होती है आईए इसे क्रिया कलाब त्वारा समझने का प्रयास करें क्रिया कलाब तीन चित्र के अनुसार अपनी दोनों हतेलियों की तरजनी अंगलियों को आमने सामने की ओर एक सीध में लाएं पहले दोनों हतेलियों को एक साथ घड़ी की दिशा में घुमाए और फिर एक को घड़ी की दिशा में तो एक को इसके ठीक विपरित दिशा में साथ साथ घुमाए फिर एक हतेली को रोक कर दूसरी को घुमाए हथेलियों को साथ-साथ घुमाना आसान था या विपरित दिशा में ऐसा क्यूं हुआ होगा जब आप दोनों हथेलियों को साथ-साथ घुमा रहे थे तब इनसे सम्मंधित सूचनाओं की मस्तिश्क के भागों से मिली जूली प्रतिक्रिया आपके हाथों पर काम कर रही थी एक हतेली को रोक कर दूसरे को घुमाना भी आसान क्यों लगा जब आप चलते हैं तो आपके दाहिने पैर के आगे बढ़ने से आपका कौन सा हाथ आगे बढ़ता है और क्यों